Hello and welcome to the new tutorial of Miracle Accounting Software आज तक आप Pen Drive और Hard Disk में अपने कमपनी का Backup लेते होंगे पर Pen Drive या Hard Disk का Misplace या Corrupt होने के चांसे ज्यादा है तो बहतरी सॉल्यूशन है Google Drive Backup जो सिक्योर और कहीं से भी एक्सेसिबल है आज के इस Tutorial में हम देखेंगे कि कैसे आप Miracle Accounting Software में Google Drive Backup ले सकते हैं Simply open the Miracle Software, select the company for which you want the backup Now, प्लीज उस बात का धियान रखेंगे कि आप Miracle Accounting Software का Updated Version 5.0 यूज़ कर रहा है Exit About Us अप्शन में जाकर Update Software बटन पर क्लिक करेंगे तो Pop-Up Box ओपन होगा आप वहाँ पर बटन पर क्लिक करके 5.0 वर्जन अप्डेट कर सकते हैं अब जानेंगे कि हम कैसे Google Drive Backup Facility यूज़ कर सकते हैं तो Backup लेने के लिए प्लीज गो टू यूटिलिटी, System Utility, Backup अब Old Version के Comparison में थोड़ा Change है First Option में Company Select करे अगर Only Financial Year का Backup आप चाहते हैं तो वह भी Select कर सकते हैं Then Backup Dropdown में Various Options दिये गए हैं जैसे कि Internal यानि कि अपने Local Path में आप Backup Store कर सकते हैं Other Path कोई Different Path में अगर आप Backup Store करना चाहते हैं तो आप Other Path कर सकते हैं इमेल और WhatsApp थूरा Backup सेंड करना चाहते हैं तो वह भी Option अवेलेबल है Multilocation का मीनी यह है कि आप एक साथ दो जगे पर Backup Store कर सकते हैं जैसे कि Bandrive और Harddisk Google Drive में आप Directly Backup Store करना चाहते हैं तो वह भी Option अवेलेबल है Send for Support Direct आप Backup हमारी Technical Support Team को भी Send कर सकते हैं हम यहां जैसे ही Google Drive सेलेक्ट करेंगे Login Button अपियर होगा यह One Time Process होगी एक बार आप Login कर लेंगे उसके बाद आप Backups Multiple Times स्टोर कर सकते हैं जैसे ही आप Login पर क्लिक करेंगे आप Gmail.com पर Redirect होगे वहां से आप जिस भी Mail ID में आपको Backup स्टोर करना चाहते हैं वो ID सेलेक्ट करें जैसे ही आप ID सेलेक्ट करते हैं Permission Related Pop-Up Appear होगा Click on Allow Then Finalization के लिए एक और बार आपको Confirmation Box में Allow पूछा जाएगा Please Press Allow जैसे ही आप Allow प्रेस करेंगे आपको Received Verification Code You May Close The Window Now वैसा एक विंडो दिखाएगा आप उस विंडो को Close कर दे हम जैसे विंडो क्लोस करके Miracle Accounting Software में जाएंगे वहां Successful का Message अपियर होगा Make Sure कि आपको Successful का Message आ चुका है तब भी आप Backup अप्लोड कर पाएंगे और अब यहाँ पर Email ID भी Show होगा अगर आपको कोई दूसरा Email ID साइट करना है तो आप Logout बटन को प्रेस करेके दूसरा Email ID भी साइट कर सकता है अब आपको जिस भी कंपनी का Backup चाहिए वो Company सेलेक करे Then आप OK प्रेस कर सकता है Within 2 मिनिट्स आपका सारा डेटा Google Cloud में स्टोर हो जाएगा वहाँ से आप उसे कभी भी रिस्टोर कर सकता है और प्लीज धियान रखिए कि इस Backup की फायर आपको Google Drive के अंदर शो नहीं होगी आप सिर्फ अपने Backup को Miracle Accounting Software में से ही रिस्टोर कर पाएगे रिस्टोर करने के लिए यूटिलिटी, रिस्टोर कंपनी, सिलेक्ट जीड्राइग और जैसे ही ओके प्रेस करेंगे आपका सारा डेटा रिस्टोर हो जाएगा आप इस तर ऐसे Miracle Accounting Software में Google Drive Backup and Restore easily कर सकता है अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है और प्लीज मेक शूर तो प्रेस दे लाइक बटन और आप चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्रीब करना ना भूले थैंक यू